नमस्कार everybody, welcome to exam Soch पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम करेंगे lucent किताब का निचोड़। lucent के 1000 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पार्ट वन है ये। सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड और सभी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, वीडियो बहुत ही शानदार ज़बरदस्त होगी। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस दल ने दो वर्ष के समय में दो प्रधानमंत्री दिए? जनता पार्टी ने दो वर्ष के समय में दो प्रधानमंत्री दिए। वर्ष 1975 से 1977 के बीच आपातकाल के दौरान भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी आपातकाल के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा के अधिनियमों के अंतर्गत सदन का नेता का अर्थ डैश से है यदि वो लोकसभा का सदस्य हो। सदन का नेता दोस्तों प्रधानमंत्री होता है। प्रधानमंत्री पद से पदत्याग करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? मोरारजी देसाई प्रथम व्यक्ति हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र दिया था। मोरारजी देसाई भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन है? मनमोहन सिंह भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री हैं। मनमोहन सिंह ये दो बार भारत के प्रधानमंत्री बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नियुक्ति के समय निम्न में से कौन प्रधानमंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं था? पीवी नरसिम्हा राव थे जो संसद के किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे नियुक्ति के समय पर। प्रधानमंत्री का पद ग्रहण करने के समय विधानसभा का सदस्य कौन था? एच डी देवगौड़ा थे दोस्तों। एच डी देवगौड़ा प्रधानमंत्री का पद ग्रहण करने के समय विधानसभा के सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी दूसरी अवधि के लिए प्रधानमंत्री कब बनी थी? 1980 से उन्नीस सौ चौरासी तक दूसरी अवधि तक इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी थी। जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया था? गुलजारीलाल नंदा ने पद ग्रहण किया था। जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के पश्चात गुलजारीलाल नंदा कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने थे भारत के। वो प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद के सत्र में उपस्थित हुए बिना त्यागपत्र दे दिया था? चौधरी चरण सिंह भारत के प्रथम प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने संसद के सत्र में उपस्थित हुए बिना प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र दे दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है मंत्रिपरिषद, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य हुए बिना केंद्र में कितनी अवधि तक मंत्री रह सकता है? छह महीने की अवधि तक मंत्री रह सकता है। संघीय मंत्रिपरिषद के मंत्री उत्तरदायी होते हैं, केवल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। संघीय मंत्रिपरिषद के मंत्री केवल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के दो क्षेत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल दिया जा सकता है? अधिकतम छह महीने का अंतराल दिया जा सकता है। संसद के दो क्षेत्रों के बीच अधिकतम छह महीने का अंतराल दिया जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन संसद का अनन्य भाग नहीं है? राज्यसभा है दोस्तों। संसद जो है भारत की संसद, राज्यसभा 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 और किससे मिलकर बनती है? राज्यसभा लोकसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनती है। भारत की संसद का निर्माण कैसे होता है? राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति से मिलकर भारत की संसद का निर्माण होता है। राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति से मिलकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? दो बार बैठक होना आवश्यक है। एक वर्ष में कम से कम दो बार संसद की बैठक होना आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी सामान्य विधेयक पर राज्यसभा और लोकसभा के बीच गतिरोध आता है तो उसका समाधान कौन करेगा? संसद का संयुक्त सत्र करता है। अस्थायी संसद भारत में कब तक अस्तित्व में रही? 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक भारत में अस्तित्व में रही अस्थायी संसद। नेक्स्ट क्वेश्चन, साधारण विधेयक से संबंधित गतिरोध को दूर करने के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? राष्ट्रपति भारत का प्रेसिडेंट बुलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किस लिए आयोजित की जाती है? उस विधेयक पर विचार करने तथा उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों में मतभेद हो। और संयुक्त बैठक किस अनुच्छेद के तहत बुलाई जाती है दोस्तों? संयुक्त बैठक अनुच्छेद 108 के तहत बुलाई जाती है। अनुच्छेद 108 के तहत संयुक्त बैठक राष्ट्रपति के द्वारा बुलाई जाती है। एक व्यक्ति नागरिकता के अधिकार कैसे खो सकता है? एक कारण हो सकता है। एक व्यक्ति नागरिकता के अधिकार खो सकता है अगर कोई व्यक्ति दूसरे देश की नागरिकता को अर्जित कर लेता है तो उसकी भारत की नागरिकता स्वयं समाप्त की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है? अनुच्छेद 40 है दोस्तों, आर्टिकल 40 है जो राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है। संविधान के अनुच्छेद 1 में भारत को क्या कहा गया है? भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। अनुच्छेद 1 में भारत राज्यों का संघ है ये बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है? अनुच्छेद 75 है जो मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है, अनुच्छेद 75 है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना का प्रावधान करता है? अनुच्छेद 312 के तहत नई अखिल भारतीय सेवा का गठन, नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना की जाती है अनुच्छेद 312 के तहत और राज्यसभा के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विभिन्न आधारों पर किसी भी भारतीय नागरिक के साथ भेदभाव से संबंधित है? अनुच्छेद 15 है दोस्तों। अनुच्छेद 15 में बताया गया है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति के साथ जात, लिंग, धर्म या फिर जन्म स्थान के साथ आधार पर भेदभाव नहीं करेगा, ये अनुच्छेद 15 में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक बार प्रयोग हुआ और कहाँ पर किया गया है? अनुच्छेद तीन सौ बावन में किया गया है। आर्टिकल तीन सौ बावन में एक बार मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है।
नीति निर्देशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? अनुच्छेद इक्यावन है दोस्तों, आर्टिकल इक्यावन है जो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है। और नीति निर्देशक तत्व किस अनुच्छेद में बताए गए हैं? अनुच्छेद 36 से इक्यावन में बताए गए हैं। अनुच्छेद 36 से इक्यावन में नीति निर्देशक सिद्धांत बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद 335 में किया गया है। आर्टिकल 335 में आरक्षण का प्रावधान किया गया है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्य को निर्धारित करता है? अनुच्छेद एक सौ उनचास है, आर्टिकल एक सौ उनचास है, जो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों का निर्वहन निर्धारित करता है, कर्तव्यों को निर्धारित करता है। अनुच्छेद एक सौ उनचास है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सभी नागरिकों के लिए सामान्य न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता को प्रोत्साहित करता है? अनुच्छेद पैंतालीस क्लोज ए है। अनुच्छेद पैंतालीस क्लोज ए है जो सभी नागरिकों के लिए सामान्य न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता को प्रोत्साहित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान का वो कौन सा अनुच्छेद है जिसमें भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का उल्लेख है? अनुच्छेद 148 में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का उल्लेख किया गया है, आर्टिकल 148 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्य के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद 2 में किया गया है दोस्तों। आर्टिकल 2 में नए राज्य के प्रवेश और स्थापना का प्रावधान किया गया है, अनुच्छेद 2 में। किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है, संयुक्त राज्य अमेरिका में। और भारत में कैसी नागरिकता है? भारत में एकल नागरिकता है जो कि ब्रिटेन देश से अपनाई गई है। भारतीय संविधान में नागरिकता के प्रावधान कब लागू हुए? उन्नीस सौ उनचास में। उन्नीस सौ पचास में भारतीय संविधान में नागरिकता के प्रावधान लागू किए गए उन्नीस सौ पचास में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिकता संशोधन अधिनियम भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग के अंतर्गत आता है? भाग दो के अंतर्गत आता है दोस्तों। भाग दो में नागरिकता संशोधन अधिनियम बताया गया है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर किन विषयों पर विचार करते हैं? मंत्रिपरिषद पर विचार करते हैं। अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर में मंत्रिपरिषद के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसदीय तंत्र में निम्नलिखित में से वास्तविक कार्यपालिका कौन है? मंत्रिपरिषद वास्तविक कार्यपालिका होती है भारत के मंत्रिपरिषद। जो व्यक्ति सांसद न हो क्या उसे मंत्री नियुक्त किया जा सकता है? हाँ, उसे मंत्री नियुक्त किया जा सकता है, लेकिन उसे छः महीने के भीतर संसद सदस्य बनना अनिवार्य होता है। जो व्यक्ति सांसद नहीं होता है उसे भी मंत्री नियुक्त किया जा सकता है, लेकिन छः महीने के भीतर भीतर उसे संसद का सदस्य बनना अनिवार्य होता है।
अगला क्वेश्चन, भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन था? बी आर अंबेडकर थे। बाबा साहब अंबेडकर प्रथम मंत्री मंत्रिमंडल के कानून मंत्री थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रतिरक्षा मंत्री कौन थे? सरदार बलदेव सिंह भारत के प्रथम रक्षा मंत्री थे। भारत का संविधान भारत को कैसे वर्णित करता है? राज्यों का संघ के रूप में वर्णित करता है भारत का संविधान भारत को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 500 से अधिक देसी रियासतों के भारत में विलय के लिए कौन उत्तरदायी था? सरदार वल्लभ भाई पटेल उत्तरदायी थे। प्रथम भाषाई राज्य किसे बनाया गया था? तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश को प्रथम भाषाई आधार पर भारत का राज्य बनाया गया था। कब बनाया गया था? उन्नीस सौ बावन में बताया बनाया गया था। उन्नीस सौ छप्पन के राज्य पुनर्गठन अधिनियम के द्वारा कितने राज्य और संघीय क्षेत्रों की स्थापना की गई? तो आंसर हो जाएगा चौदह राज्य और छह संघीय क्षेत्रों की स्थापना की गई थी दोस्तों उन्नीस सौ छप्पन के राज्य पुनर्गठन अधिनियम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस केंद्र शासित प्रदेश को आंशिक राज्य का दर्जा दिया गया है? पुदुचेरी को दोस्तों, पुदुचेरी को आंशिक आंशिक राज्य का दर्जा दिया गया है। आंशिक राज्य का दर्जा पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष सिक्किम को राज्य का दर्जा दिया गया? 1975 में सिक्किम को राज्य का दर्जा दिया गया। 1975 में छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सिक्किम को भारत का राज्य का दर्जा दिया गया और पैंतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सिक्किम को भारत का सहायक राज्य बनाया गया था उन्नीस सौ चौहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार राज्यों की सीमाओं को बदलने के लिए डैश सहमति की आवश्यकता नहीं है। राज्यों की सहमति की आवश्यकता नहीं है। संसद राज्यों की सहमति के बिना भी राज्य की सीमाओं को बदल सकता है। मध्य प्रदेश राज्य का गठन कब हुआ था? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश राज्य का गठन किया गया था, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति ने स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री के रूप में कार्य किया? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल हो जाएगा दोस्तों। सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के प्रथम गृह मंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में प्रशासन पर विधायी नियंत्रण का एक साधन नहीं है? सदन का विघटन विधायी नियंत्रण का एक साधन नहीं है, सदन का विघटन। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा संविधान में मूल कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया? बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में मूल कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया। बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया। तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया दोस्तों भारतीय संविधान में, और वर्तमान समय में ग्यारह मौलिक कर्तव्य भारतीय संविधान में दिए गए हैं। और मौलिक कर्तव्यों को किस समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया था? तो स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में जोड़ा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों की सूची निम्नलिखित में से किस भाग के रूप में जोड़ी गई थी? भाग चार के रूप में, भाग चार का में, भाग चार का में, भाग चार का में मौलिक कर्तव्यों को बताया गया है भारतीय संविधान में। और किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो अनुच्छेद क्या कौन सा हो जाएगा? अनुच्छेद इक्यावन का हो जाएगा। भाग चार का का अनुच्छेद इक्यावन का में मौलिक कर्तव्यों को बताया गया है। भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए भाग चार ए में निम्नलिखित में से क्या शामिल है? मूल कर्तव्य बताए गए हैं अनुच्छेद इक्यावन ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान के अनुसार भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य हैं राष्ट्रगान, ध्वज आदि का सम्मान, वैज्ञानिक प्रवृत्ति का विकास, राष्ट्रीय एवं संस्कृति विरासत का संरक्षण एवं परिरक्षण भारतीय संविधान भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसदीय समिति प्रणाली के तहत 12 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से कितने समितियों ने कार्य करना शुरू किया? सत्रह समितियों ने कार्य करना शुरू किया, सत्रह समितियों ने। निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता है? प्रकलन समिति में दोस्तों राज्यसभा का कोई भी सदस्य नहीं होता है प्रकलन समिति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त संसदीय समिति में लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या क्रमशः होती है। लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं और राज्यसभा के पंद्रह सदस्य होते हैं संयुक्त संसदीय समिति में। निम्नलिखित में से कौन कौन सा सार्वजनिक व्यय पर संसदीय नियंत्रण का अंग नहीं है? भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है जो सार्वजनिक व्यय पर संसदीय नियंत्रण का अंग नहीं है। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है। लोक लेखा समिति में कितने सदस्य हैं? बाईस सदस्य हैं दोस्तों, लोक लेखा समिति में बाईस सदस्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन विषयगत समिति है? कृषि समिति, पर्यावरण एवं वन समिति, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी समिति, ये तीन समितियां हैं जो विषयगत समितियां हैं। सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है मंत्रिपरिषद। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक लोक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? राज्यसभा के तीन सात सदस्य होते हैं दोस्तों, राज्यसभा के सात सदस्य होते हैं सार्वजनिक लोक लेखा समिति में। किन राज्यों में साझा उच्च न्यायालय है? महाराष्ट्र और गोवा का एक साझा उच्च न्यायालय है, महाराष्ट्र और गोवा राज्य का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडमान व निकोबार द्वीप पर निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किस एक का क्षेत्राधिकार है? कलकत्ता उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार है अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर कलकत्ता उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार है। भारत के 25 उच्च न्यायालयों में से किसकी स्थापना सबसे बाद में हुई? आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना सबसे बाद में की गई। उत्तराखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कहाँ पर की गई? नैनीताल में उत्तराखंड उच्च न्यायालय, उत्तराखंड हाईकोर्ट की स्थापना की गई नैनीताल में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, दो या अधिक राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय की स्थापना किसके द्वारा की जा सकती है? संसद द्वारा पारित एक कानून के द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट की स्थापना की जा सकती है। बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका के अतिरिक्त किस याचिका को उच्च न्यायालय जारी कर सकता है? उत्प्रेषण परमादेश अधिकार परीक्षा है जो उच्च न्यायालय जारी कर सकता है। उत्प्रेषण परमादेश अधिकार परीक्षा है और ये सारी रिटें किस अनुच्छेद में बताई गई हैं दोस्तों? अनुच्छेद बत्तीस में, आर्टिकल बत्तीस में बताई गई हैं। और उच्च न्यायालय किस अनुच्छेद के तहत जारी कर सकता है? तो उच्च न्यायालय आप याद रखिएगा अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के अंतर्गत जारी कर सकता है और सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद बत्तीस के तहत जारी करता है सुप्रीम कोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे पहले किस उच्च न्यायालय ने घोषणा की थी कि बंद असंवैधानिक है? केरल उच्च न्यायालय ने घोषणा की थी। अगला क्वेश्चन, किसी न्यायाधीश को एक उच्च न्यायालय से दूसरे में स्थानांतरित करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको है? भारत के राष्ट्रपति को है। केवल भारत का राष्ट्रपति किसी न्यायाधीश को एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में स्थानांतरित कर सकता है। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति और अन्य न्यायाधीशों की कितनी आयु तक पद पर बने रहते हैं? बासठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर बना रहता है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायमूर्ति और अन्य न्यायाधीश बासठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर बने रहते हैं। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय कब से अस्तित्व में आया? एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस को आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना की गई, एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पच्चीसवां उच्च न्यायालय कौन है? तो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट हो जाएगा दोस्तों। आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट भारत का पच्चीसवां और सबसे आखिरी उच्च न्यायालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए कम से कम कितने वर्ष तक उच्च न्यायालय के अधिवक्ता के रूप में वकालत का अनुभव होना चाहिए? दस वर्षों का अनुभव होना चाहिए दोस्तों, दस वर्षों का अनुभव होना अनिवार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख होता है? राज्यपाल होता है राज्य का गवर्नर, राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख होता है। राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है, यह कथन किसका है? सरोजिनी नायडू का कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किसी राज्य की राज्यपाल बनने वाली प्रथम महिला थी? सरोजिनी नायडू प्रथम महिला थी जो किसी राज्य की राज्यपाल बनी थी। और ये कहाँ की राज्यपाल बनी थी? उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल बनी थी दोस्तों, उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल बनी थी सरोजिनी नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यों के गवर्नर संविधान के अंतर्गत किसे किसके प्रति अपने आचरण के लिए उत्तरदायी होते हैं? राष्ट्रपति के प्रति अपने आचरण के लिए उत्तरदायी होते हैं राज्य के गवर्नर, राज्य के राज्यपाल।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य विधानमंडल के अनुमोदन के बिना राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहेगा? छः सप्ताह के लिए लागू रहता है। राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश छः सप्ताह के लिए लागू रहता है। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति की इच्छा तक ही पद पर बना रहता है? राज्यपाल होता है दोस्तों, राज्यपाल होता है जो राष्ट्रपति की इच्छा तक अपने पद पर बना रहता है। गवर्नर द्वारा जारी किया गया अध्यादेश किसके द्वारा मंजूर किया जाता है? विधानमंडल के द्वारा मंजूर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत होती है? अनुच्छेद 155 के तहत किसी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है, अनुच्छेद 155 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी राज्य के राज्यपाल को निम्नलिखित में से किसकी शक्ति प्राप्त नहीं है? विधानसभा स्थगित करने की शक्ति नहीं प्राप्त है। राज्यपाल विधानसभा को स्थगित नहीं कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति आंसर हो जाएगा दोस्तों, भारत का प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। दो या अधिक राज्यों के बीच किसी विवाद के मामले में निर्णय लेने की सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति क्या कहलाती है? आरंभिक अधिकारिता कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में विवाद के मामलों को किसको प्रस्तुत किया जाता है? भारत के उच्चतम न्यायालय को प्रस्तुत किया जाता है। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु तक पदधारी पदधारी रहते हैं? पैंसठ वर्ष की आयु तक रहते हैं दोस्तों। पैंसठ वर्ष की आयु तक उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अपने पद पर बने रहते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों को प्रतिमाह कितना वेतन मिलता है? दो लाख अस्सी हजार रुपये का वेतन दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को दो लाख अस्सी हजार का वेतन प्रतिमाह दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के उच्चतम न्यायालय को प्रारंभिक अपीली और परामर्शदायी क्षेत्राधिकार प्राप्त हैं। प्रारंभिक अपीली और परामर्शदायी क्षेत्राधिकार प्राप्त हैं भारत के सुप्रीम कोर्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का उच्चतम न्यायालय कानूनी तथ्य के मामले में राष्ट्रपति को परामर्श देता है, तभी देता है जब वो ऐसे परामर्श के लिए कहता है। जब राष्ट्रपति कहता है परामर्श देने के लिए तभी उच्चतम न्यायालय राष्ट्रपति को परामर्श देता है। और किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को राष्ट्रपति परामर्श मांगता है उच्चतम न्यायालय से? अनुच्छेद एक सौ तिरालीस के तहत राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय से परामर्श मांग सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा यानी कि पीआईएल लगाया गया तब भारत के मुख्य न्यायमूर्ति कौन थे? पी एन भगवती भारत के मुख्य न्यायाधीश थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से उच्चतम न्यायालय की सबसे पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? फातिमा बीबी थी दोस्तों। फातिमा बीबी उच्चतम न्यायालय की सबसे पहली महिला मुख्य न्यायाधीश थी फातिमा बीबी। अगला क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के जजों का वेतन किससे आहरित होता है? संचित निधि से दिया जाता है। सर्वोच्च न्यायालय के जजों का वेतन संचित भारत की संचित निधि से दिया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर सबसे कम समय तक कौन आसीन रहता है? कमल नारायण सिंह है जो सबसे कम समय तक आसीन रहे सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर। कमल नारायण सिंह सबसे कम समय तक आसीन रहे अपने पद पर। मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है। निम्नलिखित में से किसे राज्यों में विधानमंडल का भाग नहीं माना जाता है? मुख्यमंत्री को राज्यों में विधानमंडल का भाग नहीं मानते हैं मुख्यमंत्री को। निम्नलिखित में से कौन केरल के पहले मुख्यमंत्री थे? ई एम एस नंबूदरीपाद थे। ई एस नंबूदरीपाद केरल के पहले मुख्यमंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी? सुचेता कृपलानी थी दोस्तों, जो उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री और भारत की प्रथम मुख्यमंत्री बनी थी सुचेता कृपलानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यों में मुख्यमंत्री सहित मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की न्यूनतम संख्या क्या हो सकती है? बारह हो सकती है। मंत्रियों की संख्या न्यूनतम बारह हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधानमंडल का ऊपरी सदन या विधान परिषद नहीं है? पश्चिम बंगाल में नहीं है दोस्तों। पश्चिम बंगाल में विधानमंडल का ऊपरी सदन यानी कि विधान परिषद नहीं है। बिहार विधान परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी है? पचहत्तर सदस्य हैं। बिहार विधान परिषद में कुल पचहत्तर सदस्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या किसी राज्य के विधान परिषद के उत्पादन की प्रक्रिया में परिषद की कोई भूमिका होती है? नहीं होती है। विधान परिषद के उत्पादन की प्रक्रिया में परिषद की कोई भी भूमिका नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य विधान परिषद के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन किसके द्वारा किया जाता है? परिसीमन आयोग के द्वारा। राज्य विधान परिषद के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन किया जाता है परिसीमन आयोग के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में द्विसदनात्मक विधायिका नहीं है? मध्य प्रदेश में नहीं है दोस्तों। मध्य प्रदेश में द्विसदनात्मक विधायिका नहीं है मध्य प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राज्य विधान परिषद के सदस्यों का कितना हिस्सा स्थानीय निकायों द्वारा चुना जाता है? एक तिहाई हिस्सा चुना जाता है। एक तिहाई हिस्सा स्थानीय निकायों के द्वारा चुना जाता है, एक तिहाई हिस्सा। मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल के द्वारा की जाती है दोस्तों। राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है। किसी विधानसभा में कोई धन विधेयक निम्न में से किसकी अनुमति के बिना प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है? राज्यपाल की अनुमति के बिना किसी भी विधानसभा में धन विधेयक प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है, राज्यपाल की अनुमति के बिना। असम विधानसभा में कितने सदस्य हैं? एक सौ छब्बीस सदस्य हैं असम विधानसभा में, एक सौ छब्बीस सदस्य हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विधानसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी हो, होनी आवश्यक है? 25 साल न्यूनतम आयु होना आवश्यक है। विधानसभा का सदस्य बनने के लिए 25 साल न्यूनतम आयु होना आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य की विधानसभा के सत्रावसान के आदेश किसके द्वारा दिए जाते हैं? राज्यपाल के द्वारा दिए जाते हैं। राज्य की विधानसभा के सत्रावसान के आदेश राज्यपाल के द्वारा दिए जाते हैं। विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? विधानसभा के सदस्य विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव करते हैं। राज्य मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। राज्य की मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है। एंग्लो इंडियन समुदाय से एक सदस्य नामित किया जाता है उत्तराखंड विधानसभा में। भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न कराए गए? उन्नीस सौ बावन में प्रथम आम चुनाव संपन्न कराए गए थे स्वतंत्रता के बाद। भारत में मतदान की आयु सीमा को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कब किया गया था? उन्नीस सौ नवासी में, उन्नीस सौ नवासी में 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया मतदान की आयु उन्नीस सौ नवासी में इकसठवें संविधान संशोधन के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में निर्वाचन सूची तैयार करने की जिम्मेदारी किसकी है? निर्वाचन आयोग की जिम्मेदारी है। भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करता है, भारत का प्रेसिडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिनेश गोस्वामी समिति ने सिफारिश की थी लोकसभा के चुनाव के सरकारी निधन की सिफारिश की थी दिनेश गोस्वामी समिति ने। भारत का प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन था? सुकुमार सेन था। सुकुमार सेन भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को प्रतिमाह कितना वेतन मिलता है? दो लाख पचास हजार रुपये का वेतन दिया जाता है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त को प्रतिमाह दो लाख पचास हजार रुपये का वेतन दिया जाता है। निर्वाचन आयुक्त की सेवा शर्त तथा कार्यकाल निश्चित करता है संविधान निश्चित करता है। भारत का संविधान निर्वाचन आयुक्त की सेवा शर्त और कार्यकाल को निश्चित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के समय देश के राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। प्रथम राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के समय देश के राष्ट्रपति डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा किन परिस्थितियों में कर सकता है? युद्ध, बाह्य आक्रमण तथा सशस्त्र विद्रोह के आधार पर राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की प्रारंभिक अवधि कितनी होती है? छः माह होती है दोस्तों। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की प्रारंभिक अवधि छः माह होती है। अगला क्वेश्चन, कौन सी ऐसी आपात स्थिति है जिसकी घोषणा अभी तक भारत में नहीं की गई है? वित्तीय आपात स्थिति है जिसकी घोषणा अभी तक भारत में नहीं की गई है और वित्तीय आपात स्थिति की घोषणा अनुच्छेद 360 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन किसी परिस्थिति में अधिकतम कितनी अवधि तक लागू की जा सकते हैं? अधिकतम तीन वर्ष तक किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है, अधिकतम तीन वर्षों तक। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद का समर्थन डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा इस तर्क पर किया गया था कि इसका प्रयोग अंतिम उपाय के रूप में किया जाएगा? अनुच्छेद 356 के बारे में डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था दोस्तों कि इसका प्रयोग अंतिम उपाय के रूप में किया जाएगा, अनुच्छेद 356 के बारे में कहा था। वित्तीय आपात स्थिति के दौरान राज्य विधानमंडलों द्वारा पारित सभी वित्त विधेयकों को निम्नलिखित में से किसके विचारार्थ आरक्षित रखा जाता है? राष्ट्रपति के विचारार्थ रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? अनुच्छेद 356 के तहत किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है और पहली बार राष्ट्रपति शासन पंजाब राज्य में लगाया गया था। पंजाब में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था। भारतीय संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में संविधान द्वारा किसे मान्यता प्राप्त है? हिंदी को मान्यता प्राप्त है। आधिकारिक भाषा के रूप में संविधान के द्वारा हिंदी को मान्यता प्राप्त है। भारतीय राज्य नागालैंड की आधिकारिक भाषा क्या है? अंग्रेजी है दोस्तों, नागालैंड की आधिकारिक भाषा अंग्रेजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? भोजपुरी आठवीं अनुसूची में नहीं शामिल है। आठवीं अनुसूची में कुल 22 भाषाएं शामिल हैं दोस्तों। 22 भाषाएं आठवीं अनुसूची में बताई गई हैं, जिसमें भोजपुरी 22 भाषाओं में नहीं शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में उर्दू को प्रथम राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? जम्मू कश्मीर में उर्दू को प्रथम राजभाषा का दर्जा दिया गया है, जम्मू कश्मीर में। भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ले गए हैं? संविधान संशोधन की प्रक्रिया है दोस्तों, जो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ले गए हैं, संविधान संशोधन की प्रक्रिया है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में बताई गई है। तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन की प्रक्रिया बताई गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम किससे संबंधित था? कुछ राज्यों के कृषि भूमि सुधार से संबंधित था और प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा भारत में नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। पूछा जाए प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा कौन सी अनुसूची को जोड़ा गया था, तो नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। संविधान के किस संशोधन को भारत का मिनी संविधान कहा जाता है और इसे उन्नीस सौ छिहत्तर में राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान लाया गया था। बयालीसवां संविधान संशोधन है जिसे मिनी संविधान, लघु संविधान कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में किस संशोधन के द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्य बताए गए हैं बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी तथा राष्ट्र की एकता एवं अखंडता वाक्यांश किस संशोधन के द्वारा समाविष्ट किया गया है? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्र की एकता और अखंडता शब्द संविधान की प्रस्तावना में जोड़े गए थे बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया नया अनुच्छेद संबंधित था। मूल कर्तव्य था दोस्तों, मूल कर्तव्य को बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा अनुच्छेद इक्यावन का में जोड़ा गया था। भारत के संविधान के चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा निम्नलिखित अधिकारों को मौलिक अधिकारों की श्रेणी से हटा दिया गया। संपत्ति का अधिकार था दोस्तों, संपत्ति का अधिकार था जो चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में नाइनटीन सेवेंटी एट में मौलिक अधिकारों की श्रेणी से हटाकर इसे एक वैधानिक अधिकार बना दिया गया। दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसके नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसे लगी और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ऐसी और भी वीडियो चाहिए और जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए उसके उसको कमेंट में जरूर बताइएगा, हम उस टॉपिक पर वीडियो जरूर बनाएंगे। Telegram Channel को ज्वाइन है क्या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।